नमुद्राइन जी नमुद्राइन जी नमुद्राइन जी नाराइन भविश्यवानी में नाराइन एस्ट्रो फ्रेंड नाराइन नाराइन में नाराइन एस्ट्रो इंडिया चैनल में और तमाम हमारे सोशल मेडिया नेटवर्क में आप सभी मित्रों का तह दिल से हार्दिक स बात करेंगे आज वक्री से मारगी होने वाले शनिदेव के उपर जो की 18 सेप्टमबर 2019 से धाई वर्स तक दोस्तों यह यह फल देने वाले हैं किन तीन राशियों में लाब देंगे नुकसान देंगे और किन नो राशियों में लाब देंगे आज आपको मैं इस वारे में बत इसका दोस्तों आपने थोड़ा उप्चार भी बताएंगे आपको लेकिन सबसे पहली बात में बात करूंगा मेश राशी वालों की शनी देव जो हैं दोस्तों इतने समय से वक्री चले आ रहे थे और वक्री ग्रह जो होते हैं वह बहुत ही पावर्फुल होते हैं बहुत नेगेटिव रॉल प्ले करते हैं कभी-कभी तो बड़ी हानी भी देते हैं अगर आपको कह दिया जाए कि आपने बैक साइड चलना है आपने आगे देखना पीछी की तरफ चलना है तो ज्यादा तर चांसेज रहेंगे दुरगटना होने के इसी प्रकार से मार्गी यानि क बिसाड़ सती के रूप में धन्युराशी में चल रहे हैं नुमे भाव के अंदर यानि कि मेश राशी वाले वक्तियों को नुमे भाव से अब 18 सब्टमब्र 2019 से लेकर के अगले ठाई वर्स तक जो है मेश राशी वाले वक्तियों को सुनीदेव नुमे से दस्वें के तो यह मेश राशी वालों को बहुत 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 अच्छा है केरियर में काफी ज्यादा तरक्की के चांसेच हैं काफी ज्यादा अच्छा शुफल दाइक रहेगा गुड न्यूज मिलेंगी और शनी देव दोस्तों बहुत कृपालू हैं लेकिन शनी देव की अगर आप द शनी देव कही न कहीं पापी ग्रहक रूप में माने जाते हैं बहुत सारे लोग बोलते कि निशनी देव तो मित्र हैं हां किसी की कुंडली में मित्र या शत्रू पर्टिकुलर भी हो सकते हैं लेकिन शनी देव का जो परसनल डिपार्टमेंट है वो दोस्तों छटे-ाठव बारमे का वो जुडिसल है वो जज देते हैं वो दया नहीं करते उस समय जब आपने गलती की हुई हो तो दोस्तों शनी देव की बात चल रही है शनी देव 18 सप्टमबर से जब यह मारगी होएंगे वक्री से मारगी होंगे तो किस राशी को क्या अफ़ल देंगे बात करू कि वैसे तो शनी देव मित्र हैं लेकिन यहां पर आप ध्यान देने वाली बात है ब्रिक राशी को बहुत ज़्यादा लाब देंगे क्योंकि आठमे भाव से नोवे भाव की तरफ जाएंगे जैसे आठमे से नोवे की तरफ जाएंगे यानि कि आपकी विदेश यातरा भग्य भक्ति इश्वर में आस्था यह सब चीजें आपकी बढ़ने वाली हैं नुआ भाव आपका यात्रा का भी है कहीं ने कहीं सम्मंद रखता है आपको विदेश के अंदर बेजने का भी और धार्मी की यात्रा हैं भी कोई वर्ल्ड टूर की प्लैनिंग चल रही हो उन स सब चीज में ब्रिख राशी वालों को बहुत ज्यादा लाब मिलेगा यानि की भग्या व्रिद्धी होने वाली है ब्रिख राशी वालों का जो भग्या सोया हुआ उसके जागने के भी बहुत ज्यादा चांद सजाएं अगली राशी दोस्तों बात करेंगे मितुन राशी की, मितुन राशी को कुंडली में सात्वे से आठवे भाव की तरफ जाएंगे, अब ध्यान समझने वाली बात है, मितुन राशी को वाले को मारक भाव, यानिक सब्तम भाव से जब अस्टम में जाएंगे, तो अस्टम भाव का फल कहीं ने कहीं इनको स्वास्तिय संबंदी परिशानिया, चोरी होने का भय, इल्जाम एलिगेशन लगने की परिशानिया, मांसीख परिशानिया बनी रहेंगी दोस्तो यह हो सकता है कि आपकी कुंडली में ग्रहों का अच्छा प्रभाव हो आपका होरोस्कोप के इसाब से सिच्वेशन कभी-कभी भिन भी हो सकती है, लेकिन ज्यादा तर जो है सेंटरलाइज देखेंगे, एक सिस्टमाइज देखेंगे, तो सभी को ज्यादा तर स्टेंडर राशियों में ऐसा फल देने वाले हैं तो मितुन राशी वालों को वाहन चलाते समय बड़ी ध्यान रखने को वाली बात है, बहुत ज्यादा केर करने के ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों इसके बाद हम चलेंगे करक राशी में, करक राशी को छटे भाव से सब्तम की तरफ जाएंगे यानि कि छटे से सात्वा मतलब आपका छटा भाव भी रोग रिन शुत्रू का है और सब्तम भी मारक स्थान है तो कहीं ने कहीं, कहीं ने कहीं जो करक राशी वाले हैं, इनको स्वास्ते संबंधी परिशानियां, मांसिक पीड़ा, कर्ज की संभावना, बैंक लोन में परिशानियां, स्ट्रेस, अनायास परिशानियां, अचानक से कोई परिशानिक खड़ी हो जाना, इत्यादी इत्या तो पंचम संतान की तरफ से चिंता हो सकती है, थोड़ा सा पंचम से छड़े की तरफ जा रहे हैं। तो संतान को लेकर के चिंता, या कहीं ने कहीं को रोग या रिन या बैंक लोन की परिशानिया, या फिर कोई पैसा अचानक से डूब जाना, जिस आदमी पे वरोसा किया, वहां से पैसा ना मिलना या फिर कोई आपका कोई बेंक से संभदित को प्रोपर्टी से रिलेटेड कोई मेजर परशानी का सामना करना पड़ना या फिर कहीं नहीं मान सम्मान की परशानियां तो रोग, कोई नो कोई पुरानी बीमारी उठ सकती है, पुराना रोग उठ सकता थोड़ी आपको साथधानी बरतनी पड़ेगी बात करेंगे दोस्तों कन्या राशी वालों को कन्या को चोथे भाव से पंचम की तरफ यहां गुड नियूज है क्योंकि फॉर्थ से लगजरी से पंचम संतान, बुद्धी, विद्य, एजुकेशन, एंटर्टेन्मेंट तो कन्या राशी वालों को कहीं न कहीं यह डॉक्टर, एजुकेशन, एंटर्टेन्मेंट, आप को प्लैनिंग कर रहे हैं एजुकेशन की, कोई कम्पेटिशन एक्जाम की तियारी कर रहे हैं, को आईलेट्स कर रहे हैं, आपने कोई और कम्पेटिशन की तियारी करनी हैं, व कि आपकी कुणली में फॉर्थ फिफ्त जा रहे हैं तो फिब थाउस क्या है लॉव का है ऐफेक्षण प्रेम प्यार का है एक्रेक्शन का है संतन का है सब बच्चे नहीं हो रहें बच्चे हो जाएंगे इश्वर क्रिपा से को संतान में अर्चन आ रही है पैदा होने में आ रही है गरब धारण में प्रॉब्लम आ रही है या कोई आपकी कुछ भी बुद्धी संबन्दी कुछ भी कारिया रुका हुए सब ठीक हो जाएगा इश्वर क्रिपा से बाकी प्र पितुला राशी वालों के लिए गुड न्यूज क्या है आपकी कोई घर बन सकता है प्रॉपटी खरीदने का मन बना रहे हैं प्रॉपटी मिल जाएगी घर बनाना चाह रहे हैं लगजरी हाउस बन जाएगा और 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 क्या रहेगा आपका कोई चोटी-मोटी यात्राइ को पेंडिंग पड़े हैं वरक आपके वो सीरे चड़ने लग जाएंगे फॉरन ट्रेवल की प्लैनिंग है वो भी काफी हद तक सक्सस लग जाएगी कोई पी आर लेना चाह रहे हैं को तुला राशी वाले तो पी आर मिल जाएगी फॉरन सेटलमेंट की बात आती तो भी ठ तो काफी काफी चीजें हां पर शनी देव की ठीक की तरफ जा रही है सुख बढ़ेगा हैपिनेस बढ़ेगी लग्जिरियस बढ़ेगी चलिए बात करेंगे वरिश्चिक राशी वालों की वरिश्चिक राशी को दूसरे से तीसरे भाव में वरिश्चिक राशी वालों को 2nd से जब आप 2nd से 3rd house में आएंगे तो शनी देव वैसे भी तीसरे 11 बारवे भाव में लाव देते हैं तो आप ध्यान से समझने वाली बात है वरिश्चिक राशी वालों को दोस्तो जब 2nd से 3rd में आएंगे तो यहां partnership के relation बनेंगे कोई नए नया joint venture हो सकता है नया collaboration हो सकता है नया कोई project start कर सकते हैं तीसरा कोई प्राने partner जो route गए थे वो मान जाएंगे भाई बैनों से relation खराब थे वरिश्चिक राशी वालों को वो भी ठीक होने के संभावनाई बनेंगी संबंद अच्छे जुडेंगे करोध से थोड़ा बचके रहिएगा वरिश्चिक राशी वालों के लिए खास इधायत है करोध पर काबू रखना शुरू कर दो नहीं तो बरबादी भी बहुत करवाएंगे लेकिन कुल मिलाकर के लाब दायक हैं यहां पर वक्री से मारगी होने वाले शनी देव जो की 18 सेप्टमबर को होने जा रहे है इस शुर क्रिपा से और 18 सेप्टमबर 2019 से धाई वरस तक चलने वाले हैं दोस्तों बात करूंगा धनु राशी वालों की क्या बात है धनु राशी में तो पहले भी शनी देव बैठे हैं साड़ सती की रूप में तो शनी देव जिस भाव में बैठते हैं उसमें लाब देते हैं उसमें व्रिद्धी करते हैं लेकिन शनी देव की द्रिष्टी अच करने शुरू हो जाएगी तो थोड़ी कम शुरू हो जाएगी थोड़ा स्ट्रेस कम हो जाएगा स often a wh से शुरू अबैदेस से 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 तर्छाइंटोर स्क्रेव आजएगे सरा करने की त्लसे करेंगे जार मका राशी में धाई साल वाद तकरीवन तो यहां पर यह जो जो शनी देव जो मारगी रहेंगे डाई वर्स तक रहने वाले और शुर कृपा से शनी देव का सभी राशियों में ज्यादा तर अच्छा फल मिल रहा है लेकिन यहां पर धनो राशी को कुल मिला के लाप देंगे द शुरू कर दो तो वो भी आपका रूपया भी जल्दी वापिस रिकावरी होनी शुरू हो जाएगी इसके बाद नाराएं जी मैं बात कर रहा हूं मकर राशी वालों को मकर राशी वालों को बारवे भाव से लगन की तरफ है अब मकर को बारवे से जब लगन की तरफ शनी बढ़ेगी और आपको यहां पर जानके हरानी होगी इश्वर क्रिपा से परिवार में गुड न्यूज मिलेगी कोई हैपिनेस के काम खुशी के काम ब्याशादी बच्चों के काम परिवार के काम आपका जो जो शिम्मत थी जो वो ठीक हो जाएगी जो शारिरिक तोर पे जो क सिस्टम डाउन है जिनको शनीदेव अच्छा फल दे रहे हैं उन सब का नर्वस सिस्टम ठेक होने की तरफ जाएगा थोड़ी मुटी दवाई लेंगे वो लग जाएगी योगा मेडिटेशन करेंगे उससे लाब हो जाएगा तो कहीं ने कहीं शनीदेव आपकी फेवर में यहां पर मका राशी वालों के लिए गुड नीजवा है कि उनके लगन में हैं लाब देंगे शनीदेव इसके बाद करेंगे हम कुंब्र राशी वालों के कुंब्र रासी से एकारा य। i má और और वह खर्चा और जा तो यहां पर औरिक तरफ ग्यारों योग बनता है विमल योग यानिे कंजूस बन जाता है इनसान कंजूस का यानि यह मतलब है कि इंसान सोच-सोच के पैसा खट्च करता है कुऊ्ब राशी वालों को यहां कंजूसी जरूरी भी हो जाएगी जो आप शेर बन जाते हो ना कभी कभी कि ठीक है उड़ा दो पैसे की कोई परवा नहीं अब ये विमल योग सिखाएगा कि कैसे पैसे की वैल्यू करनी है कैसे पैसे को संभालने है कैसे पैसे की धनकी इज्जत करनी है कैसे पैसे की रिस्पेक्ट करनी है इसलिए त्यारी कर लो कमर कसलो आपको अपने खर्चे और अपनी सोच समझ बुद्धी को जागरित रखने तो बारवा घर है कोट कचेरी खर्चें पर उन पर भी लगवाएगा और मानसिक परशानियां भी थोड़ी देने वाला है तो थोड़ा कहीं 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 मिक्स फल देगा विमल योग होने से फाइदा अब ही है लेकिन बारह घर का फल तो आप समझते हो जेल या तरह रोग कस्ट बिमारी चिंता विदेश हैना ट्रैवलिंग एन एक्सपेक्टेड फाल्तू के ट्रैवलिंग खर्चे लेकिन कहीं ने कहीं आपको अलट रहने की जुरूरत है तो अंत में दोस्तों बात करेंग के मीन राशी वालों को मीन राशी वालों को सबसी अच्छी गुड नीज है क्योंकि दसवें से घ्यार्में घर में शनी के जाएंगे यहां पर जो शनी देव हैं वह आपको बैंकिंग सेक्टर फाइनस एक्टर कोई बड़ा लोन पास कराना चाते हैं इंडस्त्री के लिए नया को स्टार्ट अप करना चाते हैं तो मीन राशी वालों के लिए बेस्ट आईए मीन राशी वालों के जो माता से परिवार से पिता से जो सम्मंद खराब हो रहे थे वो अच्छे होने शुरू हो जाएंगे तो कुल मिला करकि मीन राशी को ओअच्छा फल मिलेगा तो दोस्तो शनी देव का ये था 12 राशियों का फल जो 3 राशियों के लिए तकरीबन तकरीबन परिशानी वाला और 9 राशियों के लिए बहुत बहुत अच्छा फल देने वाला है वक्री से मारगी शनी देव 18 सप्टमबर से शुरू हो जाएंगे और आपके जीवन में लाब देंगे दोस्तो हो सके तो 18 सप्टमबर को शनी देव जी के मंदिर जाकर प्रासना करनी है हाद जोड के उनके चरणों में निवेदन करनी है आई कॉंटेक्ट शनी देव जी के साथ कभी नहीं करना चाहिए कभी भी शनी मंदिर में सामने जाके खाड़े नहीं होना चाहिए 18 सप्टमबर को या 19 को या 18 के पस्चाद जो भी शनीवार आए उस दिन आप करके आएंगे तो आपके लिए कुछ न कुछ अच्छी कृपा बनी रहेगी मजदूर को मिठा वोजन करवाना है सभी राशी वाले ये उपाई कर सकते हैं मन की शांती के लिए कष्ट को दूर करने के लिए दोस्तो यदि आप भी नरायन जी से मिलना चाते हैं या आप मुझे फॉलो करना चाते हैं जो टीवी स्क्रीन पे नंबर आ रहे हैं इस पे आप फोन करके अपॉइटमेंट बुक कीजिए जो फीस प्रोसीजर है उसे फॉलो कीजिए तत पस्चात आप समय दिया जाएगा समय लेकर कि आप मुझे से बात कर सकते हो वर्ल्ड में किसी भी कोने में आप बैठे हो कहीं से भी बैठके आप वीडियो कॉल या नॉर्मल कॉल करके मुझे से आप बात कर सकते हो तो दोस्तो ये था आज का हमारा एक विशेश विशे और अगला एक एपिसोड नए किसी खास विशे के लिए और किसी विशेश रतन के लिए लेके आ रहा हूँ जल्दी आप देखिएगा और आप हमारे नारायन आइस्ट्रो इंडिया चैनल को जरूर जरूर कीजिएगा या एस्टो फ्रेंड नाराएंड नाराएंड के नाम से भी आप हमें या नाराएंड भविश्यवानी भी डालेंगे तो आप हमारा जो चैनल हो आएगा आप उसे सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकॉन को बटन को भी जुरूर दबाईएगा ताकि नए नए एपिसोड भी आपको रोज-रोज मिल सकें तो दोस्तों आपको यह अगर कैसा लगा एपिसोड एक छोटी सी कोशिश थी कोशिश की है कोशिश है कोशिश करना हमारा काम है बाकी तो फल तो इश्वर ने देना है आपको अच्छा लगे तो जुरूर लाइक कीजेगा करमेंट कीचीए और जल्दी मिलते हैं नाराएं जीनमोन राएंजी नमोन राएंजी नमोन राएंजी आ ह है आउ